आज की रेसिपी है दिवाली स्पेशल, जिसमें हम बनाएँगे बूंदी के लड्डू और एकदम चटपटे समोसे, जो स्पेशली दिवाली पे बनाएँगे और मेहमान को खिलाएँगे। आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक यूनिक समोसे की रेसिपी, जिसे खाकर आपका मन खुश हो जाएगा। आइए शुरू करते हैं। Welcome to my channel foodwithsisters. समोसे के डो के लिए मैंने यहाँ पर दो कप मैदा लिया है, वन टीस्पून सॉल्ट डाला है, हाफ टी स्पून अजवाइन को क्रश करके डाला है, वन फोर कप मैंने इसमें ऑयल डाला है। आप चाहे तो इसमें डालडा भी यूज़ कर सकती हैं, घी का यूज़ भी कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऑयल को जो है वो हमें मैदे में अच्छे से मिक्स करना है ताकि हमारा डो अच्छा बने और एकदम क्रिस्पी बने। ये, या मैंने जो लड्डू बना के बताया ये इसका परफेक्ट मेजरमेंट है, मतलब ऑयल हमने एकदम परफेक्ट डाला है। थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी ऐड कीजिए और एक थोड़ा हार्ड डो रेडी करना है, जैसे आप पूड़ी का करते हैं उस तरह से हमें डो रेडी करना है। हमें एक साथ सारा पानी नहीं डालना है, बहुत थोड़े थोड़े पानी डाल के हमें डो को रेडी करना है। इस तरह से हमें रेडी करना है। ये एकदम अलग समोसा है, आप जो नॉर्मल समोसा खाते हैं उससे काफ़ी अलग है। इसे कहते हैं शाही समोसा। देखने में तो एकदम यूनिक है ही है, खाने में उतना ही टेस्टी है। और इसे आप एक बार ट्राई ज़रूर करें। देखिए थोड़ा थोड़ा पानी लगा के मेरा डो लगभग रेडी हो गया है। अब इसको थोड़ा हम इकट्ठा करना शुरू करेंगे और अच्छे से मसल मसल के इसको हमें डो रेडी करना है। इसमें गांठें ना रहे बिल्कुल भी। देखिए डो हमारा रेडी हो गया है। थोड़ा सा और मस लेंगे। बस रेडी होने के बाद इसको हम आधे घंटे रेस्ट पे रखेंगे। इस डो को हम साइड से उठाकर रख देते हैं। आधे घंटे हमें इसे रेस्ट देना है। तब तक हम समोसे के आलू बनाते हैं, एकदम चटपटे स्पाइसी आलू। मैंने यहाँ पर टू टेबल स्पून ऑयल लिया है। ऑयल को थोड़ा अच्छे से गर्म होने देंगे। हम डालेंगे इसमें वन फोर टी स्पून हींग, फिर हम डालेंगे हाफ टी स्पून इसमें जीरा। जब हमारा जीरा अच्छे से चटक जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे ग्रीन चिलीज एंड जिंजर। अदरक को मैंने कद्दूकस कर लिया है जो लगभग वन टीस्पून जितना है, और एक हरी मिर्च को मैंने महीन महीन चॉप कर लिया है। ये जब अच्छे से चटकने लगे और आपको अदरक की अच्छे से खुशबू आने लगे तब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप मटर। मैंने फ्रोज़न मटर लिया है, आप चाहे तो नॉर्मल मटर को बॉईल करके भी ले सकते हैं। जब ये अच्छे से ये भी हल्की सी मटर हमारी पक जाए फिर हम इसमें ऐड करेंगे आलू। मैंने फोर मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, बॉईल करके मैश कर लिया है। मैश हमें बहुत ज़्यादा नहीं करना है, थोड़े से पीसेस को बड़ा बड़ा रखना है। मैंने यहाँ पे डाला है one teaspoon red chilli powder, मैंने डाला है हाफ टी स्पून कोरिएंडर पाउडर, फिर मैंने इसमें डाला है हाफ टी स्पून इसमें डाला है मैंने गरम मसाला, और वन टीस्पून भर के डाला है मैंने इसमें आमचूर पाउडर। फिर हम डालेंगे हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, रोस्टेड जीरा पाउडर, और वन टीस्पून भर के मैंने इसमें सॉल्ट डाला है। और इसमें डालेंगे हम कसूरी मेथी, हाथों से क्रश करके डालेंगे, इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। फिर हम इसमें डालेंगे फ्रेश कोरिएंडर, अच्छे से भर के आप अच्छे से धारा धनिया डालिए। बस अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे।
अब मसाला में हमें कुछ और नहीं डालना है, इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। गैस का फ्लेम आप मीडियम तो पे हाई कर लीजिए। देखिए हमारा आलू का मसाला लग रहा है ना एकदम चटपटा अच्छा, जिसे देखते ही मुंह में पानी आ जाए और इसके साथ चाय हो जाए तो और भी मज़े आ जाते हैं, और बारिश का मौसम हो तो और अच्छा लगता है। ये हमारा डो सेट हो गया है। डो को हम थोड़ा और मसलेंगे ताकि थोड़े भी लम्स ना रहें और जो बाहर की स्किन है वो एकदम स्मूथ हो जाए। अच्छे से पट्टे पे आप इसको इस तरह से मसलिए अपने हथेली के हेल्प से। अब इसमें से हम छोटी छोटी लोइयाँ लेंगे। इसमें से हम छोटी छोटी चार लोइयाँ लेंगे इस तरह से, और उसको हमें इतना बेलना है जैसे आप नॉर्मली पूड़ी बनाते हैं अपने घर में वैसे ही बेलना है। बहुत पतली नहीं करनी, बहुत मोटी नहीं करनी। हम हमारी पहली पूरी को बेलना शुरू करते हैं। हमें मैंने इसमें कुछ भी सूखा आटा या ऑयल नहीं लगाया क्योंकि मैंने इसमें मेरे जो डो है इसमें जो ऑयल है वो परफेक्ट है, मतलब मोइन जिसे बोलते हैं वो एकदम परफेक्ट है। तो मुझे भी एक्स्ट्रा ऑयल या सूखा आटा लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये हमारी पूरी पहली पूरी हमने बेल ली है, इसको हम साइड रख देंगे। हम ऐसी सेम एक पूरी और बेलेंगे क्योंकि जो समोसा है इसमें हमें दो पूरी की ज़रूरत पड़ेगी। आपकी अगर पूरी गोल नहीं है तो कोई बात नहीं, हम वैसे भी इसको कट करने वाले हैं। ये हमारी पूरी हो गई है रेडी। इसको हम फॉक की हेल्प से इसमें से ऐसे पंच कर देंगे ताकि हमारी पूरी जो है वो फूल नहीं जाए। इसको भी हम सेम ऐसे ही करेंगे, पंच करेंगे। अब इसको हम रखेंगे सेंटर में, हमने जो आलू बनाया था वो रखेंगे। आलू की स्टफिंग आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, कम या ज़्यादा, वैसे इसमें तो ज़्यादा ही अच्छी लगती है। थोड़ा सा रखेंगे पनीर। अब शाही समोसा है तो फिर काजू भी रखना बनता है, तो इसमें रखेंगे हम एक दो पीस काजू के। बस अब इस तरह से हम दूसरी पूरी इसके ऊपर रखेंगे और इसकी जो एजेस है उसको हम इस तरह से एक के ऊपर एक करके इसको इस तरह से दबाएंगे। अच्छे से दबाना है ताकि कहीं भी खुला ना रह जाए। आप चाहें तो थोड़ा पानी भी डाल सकते हैं, पानी लगा के इसको इसकी किनारी को बंद कर सकते हैं। अब कांटे की हेल्प से इस साइड से हम डिज़ाइन बनाएंगे। इस तरह से हमें पूरे में डिज़ाइन बनानी है। अभी थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा लग रहा है, अभी हम इसको देंगे इसकी परफेक्ट शेप। एक नाइफ़ लेंगे, नाइफ़ की हेल्प से हम इसकी इस, इस तरह से हम एजिस को काटेंगे। ये बन गया हमारा शाही समोसा। बस इसको हमें डीप फ्राई करना है। डीप फ्राई करने के लिए मैंने ऑलरेडी ऑयल गर्म होने रख दिया है। हम इस तरह से एक समोसा और रेडी कर लेंगे। ये मैंने एक किया हुआ है, ये हमारा दूसरा समोसा भी रेडी है। ऑयल जो है ऑयल एकदम गैस का फ्लेम एकदम मीडियम है, हाई नहीं रखना है और मीडियम फ्लेम पे ही इसको पकना है। अगर आप हाई कर देंगे तो ये जल भी जाएगा और क्रिस्पी नहीं होगा। इस तरह से हल्के हाथ से इसको पलटिए, पलट पलट के इसको हमें सेकना है। ये समोसा बाकी समोसा से काफ़ी अलग है, देखने में भी एकदम अलग है और खाने में भी इसका टेस्ट काफ़ी अलग है। आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर करें और इसके साथ चाय और ग्रीन चटनी का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। और गैस का फ्लेम गलती से भी आप हाई ना करें, नहीं तो आपका समोसा जो है वो बाहर से क्रंची हो जाएगा लेकिन अंदर से अच्छे से क्रंची नहीं होगा। मीडियम फ्लेम पे हमें पकाना है, कोई भी जल्दबाजी नहीं करनी है। धीरे धीरे इसको पकने दीजिए।
ये समोसा इतना देखने में अलग लग रहा है, आपको नॉर्मल समोसे से उतना खाने में भी अलग है, स्वाद बिल्कुल अलग है। आप ये रेसिपी जो है ज़रूर बनाइए और प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करें कि मेरा समोसा या रेसिपी कैसी लगी। हमारी सेकंड रेसिपी है टेस्टी टेस्टी बूंदी के लड्डू। आइए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने वन कप चना दाल लिया है, इसको चार घंटे मैंने भिगोया था, ये अच्छे से गल गई है। इसको हम एक जार में ट्रांसफ़र कर देंगे और पानी नहीं डालना है, हमें बिना पानी के ही एक फ़ाइन पेस्ट बनाना है ताकि हम आगे का प्रोसेस अच्छे से कर सकें। सारी मैंने चना दाल इसमें डाल ली है, इसको हम पीस लेंगे और पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है पीसते टाइम पे, और इसको फाइन पेस्ट बनाना है। देखिए मैं बताती हूँ, इस तरह से एकदम फाइन पेस्ट बनाना है। अब इसको हम एक बड़े से बाउल में निकाल लेंगे सारी चना दाल को। देखिए इस तरह से मैंने निकाला है और एकदम थिक है। आप इसमें पानी ऐड करेंगे तो आपकी बूंदी के लड्डू उतने अच्छे नहीं बनेंगे, आपको बनाने में दिक्कत होगी, इसलिए प्लीज़ इसमें बिल्कुल भी पानी ना डालें। मैंने एक तरफ है ना घी गर्म होने रख दिया है, घी अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें हम छोटी छोटी बॉल्स इसमें डालेंगे। आप कोई भी साइज़ की छोटी बॉल या थोड़ी सी बड़ी इसमें, जैसे हम बड़ियाँ तोड़ते हैं उस तरह से इसको हमें डाल के एकदम क्रिस्पी होने तक सेकना है। गैस का फ्लेम हाई रखना है और क्रिस्पी अच्छे से हो जाए तब तक हमें सेकना है। जब भी क्रिस्पी हो जाए आप थोड़ा सा इसको आगे पीछे चला के इसको अच्छे से सेकिए और एकदम करारा कीजिए जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता है। देखिए इसका कलर हो गया है चेंज, इसको हम दूसरी प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए सारी वड़ियाँ मेरी सिक गई हैं और एकदम करारी बनी है। अब इसको हम ठंडा कर लेंगे अच्छे से और करने के बाद इसको हम जार में ट्रांसफ़र करेंगे। हम इसको, हमें इसको पीसना है। देखिए सारी वड़ियों को मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है। एकदम ठंडा ना होने दें, नॉर्मल टेम्परेचर पे हो जाए, उसके बाद इसको हम इसमें पीस पीसेंगे, इसको पीसेंगे। देखिए पिस गया है और देखिए इस तरह से दरदरा पीसा है, बहुत महीन नहीं करना है। और एक अब हम बनाएंगे चाशनी। चाशनी के लिए मैंने दो कप चीनी लिया है, एक कप पानी लिया है। ये एक इसका परफेक्ट मेजरमेंट है इसकी चाशनी बनाने के लिए। बस गैस का फ्लेम हाई रखें, इसको चलाते रहे जब तक ये मेल्ट नहीं हो जाता है। और ये जो बूंदी के लड्डू हैं बहुत ही जल्दी बनते हैं, आपको झारा लेने की ज़रूरत नहीं है या फिर किसी और की हेल्प की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही अच्छे बनते हैं, टेस्टी बनते हैं और आपको मालूम ही नहीं पड़ेंगे कि हमने घर पे बनाए हैं। इसमें मैंने डाला है फूड कलर, मैंने येलो फूड कलर डाला है और मेज़रमेंट मैंने लिखा हुआ है। इसको अब डालेंगे इलायची पाउडर, मैंने हाफ टी स्पून इलायची पाउडर डाला है। और इसे आठ से दस मिनट इसको बनाने में लगता है ताकि थोड़ी थिक हो जाए। हमें पतली पतली चाशनी नहीं चाहिए, थोड़ी सी थिक चाहिए। इसमें एक तार जो हमारा बनने लगे। अब जो हमारा मिक्सचर था, जो हमने बूंदी बनाई थी, वो हम इसमें डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ी सी डालेंगे, फिर मिक्स करेंगे, फिर थोड़ा और डाल के मिक्स करेंगे, क्योंकि हमें चाशनी का भी मेज़रमेंट देखना है। अगर आपकी चाशनी कम है और आपका बूंदी का जो बेस है वो ज़्यादा है तो उस हिसाब से आप इसमें डालें। मेरा एकदम परफेक्ट बना है, ये मेज़रमेंट से बनाएंगे तो एकदम परफेक्ट बनेगा। मीठा भी बराबर है और टेस्ट में काफ़ी अच्छा है। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसको चलाते रहेंगे ताकि जो हमने जो दरदरी बूंदी पीसी थी वो एकदम फूल के बूंदी की शेप में आ जाए। देखिए जैसे जैसे मैं चला रही हूँ वैसे वैसे ये इस पैन को छोड़ रहा है।
और ये लगभग हमारा परफेक्ट रेडी हो गया है। इसको ठंडा करेंगे, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। ठंडा करेंगे, इसमें हम डालेंगे काजू बादाम जो मैंने थोड़े से पीस लिए हैं। बस, अब हम हाथ में घी लगाएंगे और आपका जो मिक्सचर है वो बहुत गर्म ना हो, नहीं तो आपका हाथ जलेगा। नॉर्मल जैसे ही टेम्परेचर पा जाता है, आप तुरंत इसके बूंदी के लड्डू बनाना शुरू करें। छोटे छोटे साइज़ में बनाने हैं, आप छोटे बनाइए, बड़े बनाने, बड़े बनाइए। खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। देखने में आप देख, लग रहा है आपको कहीं भी हमने ये अलग तरह से बनाए हैं और मीठा भी एकदम परफेक्ट है। इस तरह से हम सारे लड्डुओं को बनाएंगे। आप थोड़े साइज़ में बड़े भी रख सकते हैं और बिल्कुल बिल्कुल मार्केट जैसे ही लगते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, सबसे कम टाइम में बनते हैं। देखिए हमारे बूंदी के लड्डू बन के रेडी हैं। कैसे लगे ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर।